हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे class 3 की वर्कशीट नंबर 115 जो कि 23 नवंबर 2021 की वर्कशीट है। बच्चों, सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे एंड class 3 के सामने आप अपना सेक्शन ए, बी या सी जो भी सेक्शन है आप वो मेंशन करेंगे। तो चलिए इस वर्कशीट में हम डिस्कस करते हैं आज की Mathematics सब्जेक्ट की वर्कशीट। और पहला प्रश्न है चित्र पहेली, जहाँ पे हमें दो चित्र दे रखे हैं। ये है चित्र एक और ये है चित्र दो। इन दोनों में ही हमें तुलना करनी है, कंपेयर करना है और कोई चार अंतर ढूंढने हैं, यानी चार गलतियां ढूंढनी हैं। तो देखिए पहली गलती क्या है, यहाँ पे कुछ भी नहीं बना है, जबकि यहाँ पे हमें दिख रही कोई आकृति बनी हुई है। ये हो गया पहला अंतर, ठीक है। अगर हम दूसरे अंतर की बात करें तो यहाँ देखिए बटरफ्लाई है जिसके पंखों में डिज़ाइन बना हुआ है, जबकि इस बटरफ्लाई के पंखों में कोई भी डिज़ाइन नहीं बना है। ये दो अंतर हो गए। तीसरे अंतर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए ये जो धुआं निकल रहा है इसकी तीन लेयर्स हैं, जबकि यहाँ पे ये ज़्यादा है। तो ये हो गया तीसरा अंतर। अगर हम चौथे अंतर की बात करें तो इस पहिए में देखो बीच में एक कुछ भी नहीं बना है, जबकि यहाँ पे बीच में एक डॉट बना हुआ है। तो इस तरीके से ये सारे अंतर आप अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है। अगला है आओ समूह बनाएं। राहिल और फैज़ा को एक पुराने बक्से में दस कंचे मिले, जिनको उन्होंने आपस में बांट लिया। लेकिन राहिल ने फैज़ा से कहा, तुमने मुझे कम कंचे दिए हैं, चलिए हम उनके कंचों को बराबर बांटें। यह काम हम कंचों से नहीं बल्कि पुराने कागज़ों की गोलियां बनाकर करेंगे। सबसे पहले आप कागज़ की दस छोटी-छोटी गोलियां बना लीजिए। तो बच्चों आप जो भी कागज़ आपके पास बेकार हैं वो सारे लेंगे कागज़ और उससे दस गोलियां बनाएंगे, ठीक है, छोटी-छोटी सी, और याद रखें बेकार कागज़ से ही बनाएंगे। अब उनको दो बराबर समूहों में बांट लीजिए। अब देखो क्योंकि आपने दस गोलियां बनाई थी तो पांच गोलियां एक साइड रखेंगे और दूसरी पांच गोलियां एक साइड रखेंगे। इस तरीके से दो समूह बन जाएंगे पांच पांच गोलियों के। तो देखो आगे हमसे क्या कह रखा है, आपने राहिल को कागज़ की कितनी गोलियां दी? तो हमने दो समूह बनाए, तो हमने राहिल को कितनी गोलियां दी हैं, पाँच। आप यहाँ पे लिखेंगे पाँच गोलियां, ठीक है। अगला है कि फैज़ा को कागज़ की कितनी गोलियां मिली, तो इसको भी आप यही लिख देंगे पाँच गोलियां, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से हमने फैज़ा को भी पाँच गोली दी हैं और राहिल को भी पाँच गोलियां दी हैं। आगे है क्या दोनों को कागज़ की गोलियां बराबर संख्या में मिली हैं, तो आप तीसरे का उत्तर लिख देंगे हाँ।
ठीक है? आगे है कि फैज़ा के परिवार में कुल पाँच सदस्य हैं। अब कागज़ की पाँच गोलियों को सभी सदस्यों में बराबर बांटिए। तो बच्चों हम क्या करेंगे, पहले हम एक एक गोली सबको दे देते हैं। एक गोली, दो गोली, चलो इसको मैं थोड़ा सा डार्क कर देती हूँ और इसको बड़ा कर देते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एक एक गोली पहले सबको हम बांटेंगे। एक गोली यहाँ पे दे दी तो यहाँ से एक गोली ख़त्म, फिर एक गोली यहाँ पे दी, यहाँ से ख़त्म हो गई, फिर एक और यहाँ पे रखेंगे, इधर से ख़त्म, एक और रखेंगे, यहाँ से ख़त्म, और एक और रखेंगे, यहाँ से ख़त्म। तो पांच गोलियाँ तो ख़त्म हो गई। अब एक और निकालेंगे, उसको यहाँ रखेंगे, फिर एक और निकालेंगे, उसको यहाँ रखेंगे, एक और निकालते हैं, उसको यहाँ रख देंगे, इसको यहाँ रखेंगे और ये निकालेंगे, यहाँ रखेंगे। तो हमने देखा कि परिवार में सभी सदस्यों को देखो सबके पास बराबर है, सभी के पास दो दो गोलियां हैं और सभी के पास बराबर गोलियां हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हमें क्या दे रखा है कि परिवार के हर सदस्य को कितनी गोलियां मिली, तो आप लिखेंगे दो गोलियां। क्या लिखेंगे आप? दो गोलियां। ठीक है बच्चों, आगे कह रखा है कि अब आप कागज़ की 20 गोलियां लीजिए। देखो 10 तो आपने पहले ही बना रखी थी, 10 गोली और बना लो तो आपके पास 20 गोली हो जाएगी। आप कागज़ की इन 20 गोलियों को नीचे लिखे समूहों के अनुसार बराबर बांटिए। अब ध्यान रखना हमारे पास 20 गोलियां हैं और इसको हमें बराबर बराबर बांटना है। आप अपने बनाए हुए समूह की तस्वीर अपने अध्यापक या अध्यापिका को भेज सकते हैं। अब देखो समूह हमें क्या बनाने हैं, समूहों को बनाने के बाद नीचे दिए गए टेबल को पूरा कीजिए। अब समूह हमारे पास क्या क्या है, हर समूह में कागज़ की 10 गोलियां होनी चाहिए। ठीक है, तो समूह कितने हो गए, दो हो गए। अब हमें क्या रखा है कि चार समूह बनाने हैं। अब चार समूह है तो हम क्या कर सकते हैं, ऐसे चार बॉक्स बना सकते हैं, एक दो तीन चार। अब इसमें हमें कितनी कितनी गोलियां डालनी पड़ेंगी, हमारे पास 20 गोली हैं तो हम सब में पाँच पाँच गोलियां डाल सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो हम यहाँ पे लिखेंगे पाँच गोलियां। ठीक है, पाँच गोलियां। अगले में क्या रखा है, पाँच बराबर समूह है, पांच बराबर समूह है तो देखो यहाँ पे जैसे पांच समूह बन जाएंगे, आप ऐसे बना के गोलियों को एक एक करके बांट सकते हैं। तो आप देखेंगे फाइनली आ जाएंगी चार गोलियां। क्या लिखेंगे आप यहाँ पे, चार गोलियां। और अगर दस बराबर समूह बनाने हैं तब आपको कितनी कितनी गोलियां देनी पड़ेंगी, तो आप लिखेंगे दो गोलियां। ठीक है बच्चों, आप क्या लिखेंगे, दो गोलियां। और इस तरीके से हमारा दूसरा प्रश्न भी हल हो जाएगा। अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि आप बच्चों को उन खेलों के बारे में बताइए जो आप बचपन में खेला करते थे। तो बच्चों ये थी आज की हमारी मैथ्स की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.